फिर से भारत में बैन हुआ PUBG, BGMI, जाने वजए, 2020 में जब भारत सरकार ने 117 चीनी आप को बैन किया था, तो उसमें लोगप्रिय वीडियो गेम PUBG भी शामिल था, मगर बैन के कुछ ही मैने बाद PUBG, Battleground Mobile India नाम से फिर से भारत में वापस आ गया था, इसके बाद से ही इस गेम ने खूब लोगप्रियता बटूरी थी, सब कुछ अच्छा चल रहा था कि अचानक 29 चुलाई 2022 को फिर से प्ले स्टोर और एपल एप स्टोर से Battleground Mobile India यानी BGMI गेम को हटा दिया गया है, तो क्या फिर से भारत में PUBG बैन हो गया है, और गेम को इन एप स्टोर से हटाने के असल वज़े क्या है, चलिए जानते हैं सब कुछ इस वीडियो में आगे, लेकिन आके बढ़ने से पहले जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे लेटेस वीडियो की जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन भी तपा लीजिए, दोस्तो पिछले दो साल में गेमिंग इंडिस्ट्री में खास कर भारत में बैटल ग्राउंड मोबाईल इंडिया गेम ने काफी तहलका मचाया था, अब भी इस गेम की लोग प्रियता बनी हुई है, तब ही बीते दिनों खबर आई कि एपल के आप स्टोर से तथा गूगल के प्ले स्टोर से इस गेम को हटा दिया गया है, जब इस बारे में गूगल और एपल की ओर से जानकारी मांगी गई तो मीडिया को बताया गया है कि भारत सरकार की ओर से ये ओडर आया था, जिसमें अपने अप स्टोर से बैटल ग्राउंड मोबाईल इंडिया गेम को हटा के लिए कहा गया था कंपनी ने बस सरकार के आदेश को मानते हुए और सभी नियम कानोनों को ध्यान में रखते हुए इन आप को अपने स्टोर से हटा दिया है बता दे कि वैसे तो पब जी गेम का निर्मान एक कोरियन गेम पब्लिशर क्राफ्ट टॉन ने किया है लेकिन मान आप कोई जानकारी नहीं दी गई है और फिलहाल कंपनी भी जानने की कोशिश में हैं कि आफिर भारत में प्ले स्टोर और एपल एप स्टोर से हटा द ध्या गया है लेकिन भारत सर्कार की ओर से भी अब intéressant कर क्यों बारे में कोई जानकारी मीटिया से साजान नहीं की गई है ऐसे में इन आप के पैन होने के असल वज़े क्या है वो तो सरकार दोरा दी गई जानकारी के बाद ही साफ हो पाएगा वैसे बीदे दिनों संसद में भी आवाज उठी थी कि जिन आप को बैन किया गया है वो नए नाम से फिर से अपनी पुरानी कारे प्रनाली के आधार प हो फिर से भारत में बैन करने का फैसला सही है या खलत कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो अच्छे लगे तो इसे लाइक और शेयर जरू करें ऐसी अमेजिंग जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद हमारे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी क के लिए बैल आइकन दपा लें और हमारे साथ चुड़े रहें धन्यवाद